यशर्ष्वी प्रधानमंत्री मारनिय नरेंद्र भाई मुगती जी अपने मनोभाव प्रकट करेंगे स्यावर राम चंद्र की जयाए स्यावर राम चंद्र की जयाए स्रद्धे मंच सभी संथ एवं रशीगन यहां उपस्तित और विश्व के कौने कौने में हम सब से खाज जुड़े हुए सभी राम भक्त आप सब को प्रणाम आप सब को राम राम आज हमारे राम आ गए है सदियों की प्रतिछा के बाद हमारे राम आ गए है सदियों का अभूत्पुर्व धैरिया अंगिनत बलिदान प्याग और तपश्या के बाद हमारे प्रणाम आ गए है इस सुबगड़ी की आप सभी को समस्त देश वासियों को बहुत बहुत बढ़ाई मैं अभी गर्ब गुरुह में इश्वरिय चेतना का साक्षी बनकर आपके सामने उपस्तित हुआ हूं कितना कुछ कहने को है लेकिन कंठ अभूरूद है मेरा शरीर अभी बीस पंदित है चित अभी भी उस पल में लीन है हमारे राम लला अब टेंट में नहीं रहेंगे हमारे राम लला अभी दिव्य मंदिर में रहेंगे मेरा पक्का विश्वास है अपार स्रद्दा है कि जो गटित हुआ है इसकी अनुभूती देश के विश्व के कोने कोने में राम भक्तों को हो रही होगी ये च्छान अलोकिक है ये पल पवित्रतम है ये माहोल ये वातावरन ये उर्जा ये घड़ी प्रभू स्री राम का हम सब पर अशिरवाद है बाइस जनवरी दो हजार चोबिस का ये सूरच एक अध्भूत आभा लेकर आया है 22 जनवरी दो हजार चोबिस ये कैलेंडर पर लिखी एक तारीख नहीं ये एक नए काल चक्र का उद्गम है राम मंदिर के भूमी पुजन के बाद से प्रती दीन पूरे देश में उमंग और उत्सा बढ़ता ही जा रहा था निर्मान कार्य देख देश वाचियों में हर दिन एक नया विश्वास पैदा हो रहा था आज हमें सद्यों के उस धैर्य की धरोहर मिली है आज हमें स्री राम का मंदिर मिला है गुलामी की मानसिक्ता को तोड़ कर उठ खड़ा हो राष्ट अतीत के हर दौंस से हौंसला लेता हुआ राष्ट ऐसे ही नव इतिहास का स्रजन करता है आज से हजार साल बाद भी लोग आज की इस तारिक की आज के इस पल की चर्चा करेंगे और यह कितनी बड़ी राम कृपा है कि हम सब इस पल को जी रहे हैं इसे साक्षाद घटीत होते देख रहे हैं आज दिन दिशाएं दिख दिगंत सब दिव्यता से परिपूर्ण है यह समय सामान्य समय नहीं है यह काल के चक्र पर सर्वकालिक शाय से अंकिद हो रही अमीट स्मृति रेखाएं है साथियों हम सब जानते हैं कि जहां राम का काम होता है वहां पवन पुत्र हनमान अवश्य विराजमान होते है इसलिए मैं राम भक्त हनमान और हनमान गटी को भी प्रणाम करता हूँ मैं माता जान की लक्ष्पन जी भरत सत्रुग्ण सब को नमन करता हूँ मैं पावन अयोध्य पुरी और पावन सर्यु को भी प्रणाम करता हूँ मैं इस पल दैविय अनुभव कर रहा हूँ कि जिनके आसिरवात से ये महान कार्य पूरा हुआ है वे दिव्य आत्माएं वे दैविय विभूतियां भी इस समय हमारे आज पास उपस्तित है मैं इनसे भी दिव्य चेत्राओं को भी कृतग्यता पुर्वक नमन करता हूँ मैं आज